हे दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों, बिहार में एक और सबसे बड़ी वैकेंसी दी गई है और पहली बार बिहार पुलिस परिवहन विभाग में चार सौ छियानवे पदों पर बिहार पुलिस कांस्टेबल के तर्ज पर यह वैकेंसी दी गई है। और यह वैकेंसी देने का क्या कारण है, क्या मकसद है, इसकी पूरी जानकारी देंगे और इसमें क्या-क्या वर्क करवाया जाएगा, उसके बाद ट्रेनिंग के टाइम आपको क्या-क्या काम करना होगा, कौन से एग्जाम होंगे, इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को पूरी जानकारी देंगे। और यह जानकारी बिहार गजट के द्वारा और न्यूज़पेपर के माध्यम से आप लोगों को पूरी जानकारी के द्वारा पूरी बात समझाएंगे और कौन-कौन से स्टूडेंट इस फॉर्म को फिलअप करेंगे इसकी भी आप लोगों को पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों, अगर आप लोग बिहार पुलिस परिवहन विभाग में अगर फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो आपके लिए यह जानकारी सबसे इम्पॉर्टेंट होगी, क्योंकि यह जो वैकेंसी दी गई है, जिस प्रकार से आप लोगों ने इससे पहले बिहार पुलिस एक्साइज एसआई की वैकेंसी की जानकारी जो आप लोगों को होगी, ठीक उसी प्रकार से यह वैकेंसी जो है बिहार पुलिस एक्साइज कांस्टेबल की वैकेंसी है, यानी उसी प्रकार से आप लोगों को पूरी वर्क करना है, यानी फील्ड का काम दिया जाएगा। और इससे पहले आप लोगों को कड़ी मेहनत करके आपको बिहार पुलिस परिवहन विभाग के कांस्टेबल बनाया जाएगा, ताकि सड़क सुरक्षा अभियान के तहत आप लोगों को एक ऐसा कांस्टेबल बनाया जाएगा जिससे आपको पूरी उम्मीद की जाएगी कि आप लोग अच्छी तरह से वर्क कर सके। और उससे पहले आप लोगों को सारी प्रोसेस के बारे में आप लोगों को पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। तो दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पूरी बात जानने के लिए आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोग को बता दें, यह वैकेंसी को भरने के लिए टेन प्लस टू के साथ आपको ड्राइविंग लाइसेंस होनी ज़रूरी है। और ड्राइविंग लाइसेंस की कटअप की बात करें तो अट्ठाईस दस दो हज़ार उन्नीस तक या उससे पहले जो स्टूडेंट ड्राइविंग लाइसेंस का डेट उनका मिल गया है, यानी ड्राइविंग लाइसेंस उनके पास आ गया है, वह स्टूडेंट इस फॉर्म को फिलअप करेंगे। यानी 28 अक्टूबर तक या 28 अक्टूबर से पहले जिनकी ड्राइविंग लाइसेंस बन गई है वह स्टूडेंट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद बिहार गजट के अनुसार आप सभी को पूरी जानकारी देंगे, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पच्चीस दस दो हज़ार उन्नीस को ही जारी किया गया था, जिसके माध्यम से आज आप लोगों को पूरी जानकारी देंगे और न्यूज़पेपर के माध्यम से भी आप लोगों को इस वीडियो में जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों, यह जो वैकेंसी दी जा रही है बिहार पुलिस परिवहन विभाग में, यह वैकेंसी आप लोगों के लिए सबसे खास हो सकती है। क्यों? क्योंकि बिहार सरकार के द्वारा पहली बार यह वैकेंसी दी जा रही है और इसमें समय अनुसार आपके वेतन भी बढ़ाया जाएगा और प्रशिक्षण के टाइम प्रशिक्षण के टाइम आपको इस एग्जाम में जो आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा, यह ट्रेनिंग बिहार पुलिस कांस्टेबल के तर्ज पर ही, यानी छः मंथ का आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा और इस ट्रेनिंग में आपको वाहन भारी या हल्का वाहन चलाने का ट्रेनिंग दिया जाएगा। उसके बाद पूरी प्रशिक्षण उसी प्रकार दी जाएगी जिस प्रकार से बिहार पुलिस कांस्टेबल में दी जाती है, उसी प्रकार से आपको योग बनाया जाएगा। और पूरा प्रोसेस होने के बाद यानी छः मंथ की ट्रेनिंग के बाद आपको फिर एग्जाम लिया जाएगा, यानी 100 मार्क्स के एग्जाम में यानी 60% मार्क्स लाएंगे, उसके बाद फिर आपको आगे का प्रोसेस में भेजा जाएगा। उसके बाद आपको एक योग बिहार पुलिस दस्ता चालक सिपाही बनाया जाएगा, जिसके माध्यम से आपको फील्ड में जॉब दिया जाएगा। उसके बाद जो आप लोग देख सकते हैं, इससे पहले आप सभी को न्यूज़पेपर के माध्यम से जो जानकारी मिली थी, यानी ओवरलोड वाहनों की चेकिंग के लिए आपको वर्क दिया जाएगा। और इससे पहले बिहार में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं थी और उसका वर्क के लिए होमगार्ड पुलिस को तैनात किया जा रहा था, जिसमें होमगार्ड में जो तैनात की जा रही थी उसमें काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा था, जिसके कारण बिहार सरकार ने एक और नई सोच के साथ बिहार पुलिस परिवहन विभाग में यानी एक्साइज एसआई के अनुसार ही एक्साइज कांस्टेबल की वैकेंसी निकाली है, जिसके माध्यम से अब आप लोगों को इस वैकेंसी में फॉर्म फिलअप करवाया जाएगा। लिखित एग्जाम, उसके बाद फिजिकल एग्जाम के आधार पर मेरिट बनाया जाएगा और मेरिट बनने के बाद छः मंथ का आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा। उस ट्रेनिंग में आपको कड़ी मेहनत करवा के एक योग होमगार्ड यानी वाहन चालक के साथ साथ आपको पूरी ट्रेनिंग के साथ बिहार पुलिस परिवहन विभाग कांस्टेबल बनाया जाएगा। उसके बाद आपको फील्ड में वर्क दिया जाएगा और यह वर्क बिहार के सभी राज्यों में आपको कहीं भी भेजा जा सकता है। तो दोस्तों, यह थी कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी। अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल हो तो आप लोग वीडियो के द्वारा इस वीडियो में कमेंट द्वारा पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। तो दोस्तों, फिलहाल आज के लिए इतना ही। आगे की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you watching for video.